नमस्कार साथियों S S C G S में आपका स्वागत है और आज हम हमारे पाठ की शुरुआत करेंगे एक कोटेशन से। Our greatest weakness lies in giving up the most certain way to succeed is always to try just one more time यानी हमारी जो कमजोरी है वो क्या है कि हम पीछे हट जाते हैं। एक जो सफलता है, सफलता का सबसे अच्छा मार्ग यही है कि हमें जो कोशिश करने का एक और मौका देना चाहिए, यानी हमें कोशिश बार बार करनी चाहिए। Act as if what you do makes a difference it does यानी जो भी आप काम करते हो वो अलग होना चाहिए, हटके होना चाहिए, तो ही हम आगे बढ़ सकते हैं। साधारण काम तो हर कोई करता है, हटके जो का, काम करते हैं उसमें हमें ज़्यादा सफलता मिलती है। तो आज हम पढ़ेंगे भारत का संविधान की जो उद्देश्य है। उद्देश्य का आपने देखी होगी, आपकी जो एसएसटी के जो बुक होती है उसके पहले पेज पे लगभग हर पेज पे उद्देशिका होती है, लेकिन बच्चों को इनका अर्थ मालूम नहीं होता। और कई बार कंपटीशन के एग्जाम हो या आपकी टेंथ ट्वेल्थ के एग्जाम हो, ये ऐसे शब्द होते हैं जो आपको कई बार फंसा देते हैं। इन शब्दों का अर्थ आपको मालूम नहीं होता तो आपका पूरा जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन आपका पूरा एक तरह से आपको छोड़ना पड़ता है। इसलिए आप ध्यान से देखें। <clears throat> भारत का संविधान में जो उद्देशिका है, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता, अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी मिति मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद् द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। तो आइए इसके एक एक शब्द का अर्थ ज्ञात करते हैं। पहला है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। इसका अर्थ है कि हमारे देश से जुड़े फैसले लेने का अधिकार हमें ही है, ना कि किसी बाहरी शक्ति को। संपूर्ण यानी पूर्ण रूप से, प्रभुत्व, प्रभु यानी मालिक, भगवान, हम खुद भगवान हैं। संपन्न यानी उससे लैस, यानी पूरे मालिकाना हक से लैस है हम, यानी हमारा पूरा देश का जो भी हक है वो हमारे पास है फैसले लेने का, अन्य दूसरे देश के पास नहीं है। दूसरा शब्द है दोस्तों समाजवादी। समाजवादी का मतलब है कि सभी संसाधनों पर सभी का समान अधिकार हो, यानी सभी लोगों का समान अधिकार है, किसी एक व्यक्ति का सरकारी संसाधन नहीं है। और दूसरी बात है कि बाजार पर जो नियंत्रण है वो सरकार का होगा, यानी सरकार बाजार को खुले नहीं छोड़ सकती। उस प्रणाली को हम पूंजीवादी कहते हैं। तो हमने वो ना अपना कर समाजवादी प्रणाली अपनाई है। पंथ या धर्मनिरपेक्षता बहुत बढ़िया शब्द है। पंथ और धर्म एक ही बात है। इसके निरपेक्ष, निरपेक्ष यानी पक्ष यानी पक्ष नहीं लेना, सर्वधर्म समभाव भी कह सकते हैं इसको, यानी सर्व यानी सभी, धर्म यानी धर्मों के प्रति, सम यानी समान, भाव यानी भावना, सभी धर्मों को समान आदर करना, राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होता।
लोकतंत्रात्मक, आप जानते हो लोकतंत्र का अर्थ है लोगों का, लोगों के लिए, लोगों के द्वारा किया गया शासन, यानी जनता द्वारा चुने गए जो प्रतिनिधि है वही शासन करेंगे, यानी जनता का शासन महत्वपूर्ण होगा। आपने देखा होगा कि अंगूठा छाप मंत्री बन जाता है और जो आईएएस होता है उसको आदेश देता है। तो ये हमें कई बार तो भूल भुलैया लगता है कि ऐसा क्यों है, लेकिन आखिर में जो लोकतंत्र है उस व्यवस्था में यही होता है कि जो जनता का शासक होता है वो सर्वोच्च होता है। सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, यहाँ हम तीनों की बात करेंगे। सामाजिक का मतलब है समाज में जो पिछड़े हैं, अक्षम है, विधवा है, एसटी यानी शेड्यूल ट्राइब अनुसूचित जनजाति है, एससी यानी शेड्यूल कास्ट अनुसूचित जाति है, उनके लिए विशेष प्रावधान यानी सामाजिक रूप से उन्हें समान रूप से लाना। आर्थिक राजनीतिक की बात करें तो वोट देने का अधिकार, दल बनाने का अधिकार यानी पार्टी, प्रचार करने का अधिकार, चुनाव लड़ने में समान अवसर देना। और आर्थिक की बात करें तो समान वेतन, महिला और पुरुष को समान वेतन देना, रोजगार <clears throat> सभी को रोजगार उपलब्ध कराना, <clears throat> पेंशन, साठ साल के बाद पेंशन की व्यवस्था करना या विधवाओं के लिए, विकलांगों के लिए पेंशन की व्यवस्था करना, भत्ता देना यदि कोई बेरोजगार है तो बेरोजगारी भत्ता देना, और कर मुक्ति यानी जो धार्मिक संस्थाएँ हैं या कोई भी ऐसा व्यक्ति है उसे टैक्स छूट देना। जो आपने देखा होगा जो सीनियर सिटीजन है उनको टैक्स में ज़्यादा छूट मिलती है। इसे जैसे बैंक है, बैंक में ज़्यादा उनको ब्याज दर मिलती है। ये सब आर्थिक न्याय है। स्वतंत्रता, आप जानते हो स्वतंत्रता का मतलब है आज़ादी। किसकी आज़ादी? विचार व्यक्त करने की, अभिव्यक्ति यानी खुद कुछ भी व्यक्त करने की अपने मुंह से, विश्वास, विश्वास रखने की, धर्म और उपासना की आज़ादी, किसी भी प्रकार का धर्म मानने की, किसी भी प्रकार की पद्धति यानी पूजा करने की, ये सब आज़ादी है। अब कई लोग निर्मल बाबा को मानते हैं तो मानते हैं, कई लोग आसाराम को मानते हैं तो मानते हैं, क्योंकि हमारे देश में विश्वास, अभिव्यक्ति और उपासना की आज़ादी है। समता, समता का दूसरा अर्थ है समानता या भेदभाव रहित, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता, यानी जो प्रतिष्ठा है सभी व्यक्तियों का आदर होगा, सम्मान होगा, उनकी प्रतिष्ठा को ठेस नहीं पहुंचनी चाहिए। और अवसर की समानता, चाहे नौकरियों में अवसर हो, चाहे चुनाव लड़ने का अवसर हो, किसी भी प्रकार के अवसर हो, सभी को समानता होगी, विभेदहीन, किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होगा। भाषा, लिंग, जन्म स्थान, ऊंच नीच या पैसे के मामले में किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होगा। कानून के समक्ष समानता होगी और सभी के प्रति समानता होगी। गरिमा, गरिमा का मतलब है इज्जत, आबरू, सम्मान, आदर, ये सब की रक्षा करना। हर व्यक्ति अपनी इज्जत रखता है, अपना सम्मान रखता है, उन सभी की रक्षा करना। बंधुता, बंधुता का मतलब होता है भाईचारा, राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाना, यानी राष्ट्र एक रहे, भाईचारा होगा तो ही राष्ट्र एक रहेगा। इसका हम विपरीत बात करें तो सांप्रदायिकता इसका विपरीत है। सांप्रदायिकता में क्या होता है? धार्मिक आधार पर फूट होती है, धार्मिक आधार पर दंगे होते हैं। तो उसका उपाय क्या है? बंधुता, या इसको बोल सकते हैं हम सौहार्द, भाईचारा।
<clears throat> अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित, यानी हमने अंगीकृत किया, यानी अंग से लगाया, अधिनियमित हमने इसको नियमित नियम बनाया इसका, और आत्मर्पित अपने आप में समर्पित किया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तिथि क्या थी? मिति, तिथि का मतलब मिति, हिंदी तिथि को बोलते हैं मिति। मार्ग शीर्ष यानी महीना है, बारहवा महीने जो अपना बारह महीने होते हैं हिंदी में उसका महीना है मार्ग शीर्ष। शुक्ल, दो पक्ष होते हैं, एक तो कृष्ण पक्ष एक शुक्ल पक्ष, यानी पखवाड़ा जो होता है पंद्रह दिन का, तो यह है शुक्ल पक्ष। और सप्तमी यानी सातवां, सातवीं तिथि। और संवत, संवत हमारा ये जो सन होता है, सन से पीछे चलता है, संवत 2006, क्योंकि उस समय सन था हमारा उन्नीस सौ उनचास, तो उन्नीस सौ उनचास यानी लगभग सत्तावन साल पीछे चलता है, तो ये 2006 था। और कौन सा संवत अपनाते हैं हम? विक्रमी संवत। तो इससे चार पांच क्वेश्चन आपके हल होते हैं। अब दोस्तों एक प्रश्न आता है आपके दिमाग में कि जब 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बनके तैयार हो गया तो 26 जनवरी को ही क्यों अपनाया? तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, जो संविधान सभा के सदस्य थे वो चाहते थे कि ऐसी तिथि को अपनाए कि जो तिथि यादगार हो। तो 26 जनवरी 1930 को हमारे यहाँ स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था, लाहौर अधिवेशन था उन्नीस सौ उनतीस में। तो वहाँ लाहौर अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमें पूर्ण स्वराज चाहिए और इसके लिए हम 26 जनवरी 1930 को क्या मनाएंगे, पूरे देश में स्वतंत्रता दिवस मनाएंगे। तो उस तिथि को यादगार बनाने के लिए हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को इतनी लेट लागू हुआ। भारतीय संविधान की जो ये उद्देश्य था उसका हमने अध्ययन किया। उद्देश्य का यानी भारतीय संविधान है, संविधान कितने दिनों में बनकर तैयार हुआ? 9 दिसंबर 1946 से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक। ये टोटल टाइम है दो वर्ष ग्यारह माह है अट्ठारह दिन। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।